सिर्फ पनीर और नारियल के ये लड्डू इतने टेस्टी लगते हैं कि मुंह में जाते ही घुल जाते हैं। आपको बहुत क्रेविंग हो रही है, इंस्टेंट में कोई लड्डू चाहिए ना, तो ये मुंह में घुल जाने वाले पनीर मलाई Coconut Laddu बना के देखिए, जिसको आप व्रत में ही बना सकते हैं। सभी को इतने पसंद आने वाले, इतने डिलीशियस बनते हैं, वो भी बहुत ही क्विक। तो चलिए बनाते हैं, जिसके लिए आपको केवल 100 ग्राम पनीर चाहिए या आप जितना बनाना चाहते हैं। ये टोटल 200 ग्राम पनीर है, बट इसका मैं आधा पनीर यूज़ करूँगी, मतलब 100 ग्राम के लगभग पनीर ये यूज़ करने वाली हूँ। तो चलिए इसको पहले बहुत ही अच्छे से ग्रेट कर लेते हैं। तो इसका आधा मैं पनीर ग्रेट कर लेती हूँ। तो ये देखिए एक कटोरी से थोड़ा सा कम है, मैं मेजरमेंट आपको बता रही हूँ। उसके बाद मैंने एक कटोरी भर के यहाँ पे Desiccated Coconut यानी नारियल का बुरादा होता है ना, वो ले लिया है। आधा कटोरी मैंने शक्कर ले लिया है। शक्कर आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बस आपको क्या करना है, एक चम्मच घी लेना है कढ़ाई में और बस इसको अच्छे से मेल्ट हो जाने दीजिए। अब देखिए कितना इंस्टेंट ये लड्डू बनता है और मुंह में जाते ही घुल जाता है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले जो Desiccated Coconut है ना, उसको हमें डाल देना है। लो फ्लेम में हल्का सा रोस्ट करना है, हल्की सी खुशबू आने लग जाएगी और इनका कलर भी हल्का सा गोल्डन हो जाएगा, जिससे जो लड्डू का टेस्ट ना बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये देखिए हल्का सा कलर चेंज हो गया, ज़्यादा हमें चेंज नहीं करना है। और बस अब हमें जैसे ये हो जाएगा तो इसको हमें क्या करना है, सारा अच्छे से निकाल लेना है। तो Desiccated Coconut तो भुन के तैयार है, बहुत ही इंस्टेंट टाइम में बन जाता है ये लड्डू, बहुत ही क्रीमी। तो इसको पनीर कोकोनट मलाई लड्डू बोलते ही हैं। उसके बाद बस आप कढ़ाई जैसे ही आपकी साफ़ हो जाएगी ना, तो उसमें हमें क्या करना है, पनीर डाल देना है और साथ में Sugar भी डाल देना है। तो जब पनीर अच्छे से शक्कर के साथ पकेगा ना, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा उसका। तो इसको बढ़िया सा लो मीडियम फ्लेम में पकाना है। आपकी Sugar भी बहुत अच्छे से मेल्ट हो जाएगी और पनीर भी हमारा बहुत अच्छे से भुन जाएगा। इसको अच्छे से भून लेते हैं, भुनते भुनते में पकाते हैं। और देखोगे आप बिल्कुल ये ना बिल्कुल पतला हो जाएगा, देख रहे हैं ना आप। बस हमारा ये बहुत अच्छे से भुन के तैयार है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है। लास्ट में इलायची का पाउडर डाल देंगे एक चम्मच और ये Desiccated Coconut ये डाल देना है आपको। और बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। तो अभी व्रत चल रहे हैं ना, तो व्रत में पनीर तो खाते हैं, तो पनीर और कोकोनट से ही आप लड्डू बना सकते हैं। इसके जगह आप फ्रेश कोकोनट भी डाल सकते हैं, पर ये Desiccated Coconut से बहुत अच्छे से बाइंड होता है। और या फिर आप सॉ मतलब, ड्राई वाला कोकोनट भी डाल सकते हैं ग्रेट करके। और बस जैसे ही हो जाएगा ना, मिक्स करने के बाद उसको अच्छे से ठंडा कर लीजिए। ठंडा करने के बाद आपको इस तरीके से जिस साइज़ के लड्डू बनाने हो, छोटे बड़े मीडियम साइज़ के, उस तरीके के लड्डू बना लेने हैं। बहुत ही आसानी से बन जाता है, आप देख रहे हो ना। और ये Desiccated Coconut था, मैंने इससे इसको कोट कर दिया। अब गार्निश आप कैसे भी कर सकते हो, ड्राई फ्रूट का ऐसे बिल्कुल बारीक सा चूरा बना के उससे ऐसे आप कोट कर सकते हो, जो आपको पसंद हो। मैंने Desiccated Coconut से किया, बहुत ही टेस्टी वाले Paneer Coconut मलाई लड्डू तैयार है। तो इस तरीके से झटपट ये लड्डू बन जाते हैं। आप देख रहे हो ना, बिल्कुल मेहनत ही नहीं है इस लड्डू को बनाने में। बहुत ही क्रेविंग हो रही है मीठा खाने की, तो झटपट ये लड्डू बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी, मुंह में जाते ही घुल जाते हैं। तो ये वाले Paneer coconut मलाई लड्डू आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए, व्रत में भी खा सकते हो। अगर आप व्रत में पनीर खाना पसंद करते हो तो तो पनीर और कोकोनट से बना सकते हो। और कैसी लगी रेसिपी अब ये देखिए, कितने सॉफ्ट लड्डू हैं, मुँह में जाते ही घुल जाते हैं। मैं जब भी बनाती हूँ ना, दो दिन में ख़त्म हो जाते हैं, तो इसको ज़रूर बनाएं। आराम से आप इसको एक हफ्ते तक स्टोर भी कर सकते हैं। पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ये ज़रूर बताएं कि आपको ये वाले पनीर के लड्डू की रेसिपी कैसी लगी। बहुत ही इंस्टेंट इंस्टेंट रेसिपी मैं डालती हूँ जो कोई भी बना सकता है, तो उसको ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें कि रेसिपी आपको कैसी लगी। तब तक के लिए।